हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं थ्री टूल्स के बारे में, मैग्नेटिक LASSO टूल्स। सो दोस्तों, होता क्या है ये, होते क्या है दोस्तों? मेरे पास एक ये गाड़ी है और एक ये बिल्डिंग है, मुझे वो गाड़ी यहाँ पे लानी है। तो क्या मैं इसको, जैसे कि हमने पीछे वीडियो में सीखा था कि जैसे मैं इसको उठा के यहाँ ला के रख देता हूँ, तो क्या गाड़ी सही आई है? नहीं, उसके साथ उसका बैकग्राउंड भी आया, पर I want to this only, ये गाड़ी ही चाहिए मेरे को। सो उसके लिए क्या करना है हमें, ओके, तो उसके लिए ये तीन टूल्स यूज होते हैं, magnetic lasso tools, polygonal and magnetic tools. ठीक है, सो सबसे पहले बात करते हैं LASSO टूल्स की। LASSO टूल्स दोस्तों, LASSO टूल्स क्या करता है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं गाड़ी को, और ये मैंने कंट्रोल प्लस के साथ बड़ा कर बड़ा कर लिया, जूम कर लिया है, और स्पेस दबा के मैं गाड़ी को इधर उधर खिसका सकता हूँ, ठीक है, माउस की सहायता से। ओके, सो अब इसमें क्या होता है, LASSO टूल्स में थोड़ी दिक्कत होती है। जैसे आपको कोई छोटी चीज़ को आ, करना है तब तो इजीली हो जाएगा, लेकिन आपकी आ, जैसे अब ये गाड़ी है तो बहुत बड़ी है, तो इसको करने में आप नहीं कर पाओगे। जैसे मान लो मेरे को इसी इसी BMW को यहाँ से लेना था, तो मैं क्या करता, इसकी दिक्कत क्या है, जैसे देखो इसको क्या करना, पहले माउस से प्रेस करना है और फिर जब तक नहीं छोड़ना है माउस के बटन को तब तक जब तक आपका पूरा नहीं हो जाता। जैसे मान लो मेरे को ये देखो, आ, ये लो, एकदम पूरा गोल करने के बाद ही छोड़ना है, ठीक है, यानी जिस पॉइंट से स्टार्ट हुआ उसी पॉइंट पे खत्म, यहाँ से सिलेक्शन पे होना चाहिए आपका, ठीक है। अब मान लो ये हो गया, अब मेरे को इसको सही करना है तो क्या करेंगे, पहले तो प्लस मान लो मेरे को बढ़ाना था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ से इसको जिस सिरे से स्टार्ट किया उसी पे ख़त्म कर दिया, तो ये बढ़ गया। अब इसको ख़त्म करना है, कम करना है, तो यहाँ से इसको सही करना है, ओके, ठीक है। जैसे मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि कि LASSO टूल्स नॉर्मली जहाँ से स्टार्ट करते हैं वहीं पे इसको लाके ख़त्म करना होता है। कंट्रोल डी करते हैं, यहाँ से इसको मैंने अनसेलेक्ट कर दिया। अभी गाड़ी को सेलेक्ट करना था तो हम इसको थोड़ा सा बड़ा और कर लेते हैं, ठीक है, और इसको स्पेस की सहायता से हमारे नज़दीक ले आते हैं। अब देखिए जैसे मैं स्टार्ट करता हूँ दिस, अब देखिए ये देखिए ये देखिए, अब इसके बाद स्पेस के साथ हम इसको खिसकाते जाएंगे, ठीक है। पर दिक्कत आएगी दोस्तों इसमें, ये उतना भी अच्छा नहीं है, कर सकते हो इसमें काम। अब वापस से उसी जगह पे जाना है आपको, दिस। अब जाके देख सकते हो कि ये आपका सिलेक्शन हो गया है, जहां जहां आपने सिलेक्शन किया है वहां वहां सिलेक्शन हो गया। सो ये मेरे को उतना भी अच्छा नहीं लगता। सो इसको हम कंट्रोल डी कर लेते हैं। आपकी इच्छा थी कि यहाँ तक हम मान लो उसको कर लेते हैं, है ना, तो कंट्रोल डी करके इसको डीसेलेक्ट करते हैं। दूसरे टूल की बात करते हैं, LASSO टूल्स हो गया, है ना। जैसे मैंने बताया कि जहां से स्टार्ट करोगे वहीं पे ख़त्म करना है। ये जैसे ये है, एक सेकंड में आपको LASSO टूल से करके दिखाई देता हूँ, क्योंकि LASSO टूल में गड़बड़ होने के बाद है ना, आप सही करने में दिक्कत आती है। वापस से प्लस माइनस करो, वापस से करो। अब देखो, अब मैंने माउस चलाया, अब माउस आप सही नहीं चला पा रहे तो वो क्या करेगा, इसको आगे पीछे करता जाएगा, ठीक है। ये देखो आगे बढ़ गया ना। तो इसके बाद आता है हमारा पॉली पॉलीगोनल LASSO टूल्स। ये क्या करता है, इसकी सबसे बढ़िया टूल होता है ये पॉलीगोनल, ठीक है। या जो प्रोफेशनल होते हैं वो पेन टूल काम में लेते हैं या पॉलीगोनल लेते हैं, दो ही काम में टूल लेते हैं। तो देखिए इसको, देखिए इसका क्या है, इसका इसको आपको अपने माउस को अपने हिसाब से चलाना है। देखो यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं दिस, ये देखो जैसे एक बार माउस प्रेस करना है, बटन दबाना है, फिर छोड़ देना बटन को, फिर आपके माउस को चलाना है, और जहां पे आपको खत्म करना है वहां पे माउस का बटन वापस से दबाना है। दिस दिस दिस, चलो यहाँ से इतना ले लेते हैं, ठीक है। This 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 this, हम्म चलो, और मैं यहाँ से इसको यहाँ दिस दिस, ये लो, मैंने यहाँ तक का सेलेक्ट कर लिया। अब सर अब कैसे करें, ये तो खत्म कर दिया आपने यहीं पे, अब इसको बढ़ाना है मेरे को, है ना। तो मैं मैं तो नॉर्मली इस पे सेलेक्ट करके ही करता हूँ। अब मेरे को इसको ऐड करना है और करना है, तो क्या करेंगे हम, इसको यहाँ से ऐड सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद शिफ्ट सॉरी स्पेस को दबा के माउस से गाड़ी को थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं और यहाँ से स्टार्ट करते हैं, फिर से वापस से अंदर से कर लेते हैं, ठीक है।
ओके, ये लो, ठीक है, ओके ओके और ओके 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 ओके, और इस पर डबल क्लिक कर देंगे। आपको नहीं पता आपने कहाँ से स्टार्ट किया तो डबल क्लिक कर देंगे, ठीक है। और इसको ये जैसे अब स्टार्ट हो चुका है यहाँ से, तो आप इसको एस्केप दबा के ख़त्म कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया। अब अब ये क्या हुआ, मेरे से ये तो गलती हो गई। अब इसको कैसे सही करें, तो इसको कैसे सही करोगे आप, यहाँ से सब्सट्रैक्ट टू सिलेक्शन लोगे और यहाँ से जहाँ से आपको गलती सही करनी है उसको आप क्या करोगे, सेलेक्ट किया, okay, this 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 और यहाँ पे डबल क्लिक, ठीक है। और इसको बैक स्पेस से भी ख़त्म कर सकते हो, आपकी मर्जी है, एस्केप से कर सकते हो, बैक स्पेस से ख़त्म कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया मेरा सिलेक्शन। अब मेरे को पूरा करना है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, आगे चलते जाएंगे, थोड़ा सा बचेगा तो मैं उसको उससे दिखाऊंगा आपको, किससे, आ, जो हमारा नेक्स्ट मैग्नेटिक, वो भी बढ़िया है, जो जिसको नहीं आता प्रोफेशनल वो मैग्नेटिक यूज कर सकता, पर मैग्नेटिक में दिक्कत आती है। तो अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं, चले तो चलो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ऐड पे सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पहले भी इनके यूजेज बता चुका हूँ मैं पीछे वीडियो में। चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो यहाँ से चलो, तो मैं क्या करता हूँ, थोड़ा जल्दी कर लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आप धीरे धीरे करते रहना, ठीक है, ओके। इसको जैसे अब देखो ये गलत हो गया, ओके, ये देखो गलत हो गया, तो इसमें क्या करना है, ये गलत हो गया तो आपको इसको बैक जाने के लिए बैक स्पेस दबाइए, फिर बैक स्पेस, ये देखो पीछे वाले पॉइंट पे आ गया, ठीक है। बस इसका यही तो बढ़िया काम है। वापस से बैक स्पेस दबा के माउस से हम इसको गाड़ी को आगे पीछे कर लेते हैं हमारे हिसाब से।
अभी देखिए ये ध्यान से करना है आपको, इसमें भी दिक्कत आने वाली है मेरे को पता है।
अब यहाँ से देखिए थोड़ा सा दिक्कत आ रही है मेरे को, तो यहाँ से इसको बैक स्पेस कर लेते हैं, और एक बैक स्पेस, और एक बैक स्पेस, और यहाँ से हम थोड़ा सा और बैक स्पेस कर लेते हैं। हमें टायर दिख नहीं पा रहा इसका प्रॉपर, तो हम क्या करें कि इसका टायर भी आ जाए, तो ऐसे करते हैं, यहाँ से थोड़ा सा तो एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा माय फ्रेंड। ठीक है, ये लीजिए, ठीक है, वही स्पेस दबा के सही कर लेते हैं। कुछ गलती हो भी गई है तो टेंशन नहीं लेनी। ये देखो थोड़ा सा हो गया ना। अब इसको क्या करते हैं, ये लो। अब हमने स्टार्ट कहाँ से किया था वो हमें नहीं पता है, तो डबल क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये देखिए, क्योंकि मेरे को स्टार्ट पॉइंट नहीं पता था, मैंने पूरी गाड़ी सेलेक्ट कर ली, पर ये देखो ये ज़्यादा प्लस हो गया। ठीक है, कोई नहीं, हो जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको सही कर लेंगे, यही तो काम है हमारा। हमें तो वही तो लानी है, शार्पनेस तो लानी है हमारे काम के अंदर। तो यहाँ से क्या करते हैं, माइनस कर लेते हैं या तो, है ना, ना जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से मैंने स्टार्ट कर लिया और ठीक है, ओके ओके, आपको दिखाता हूँ कुछ कहाँ तक था हमारा, ये लो, ठीक है, ओके ओके, ये लो, ठीक है, ये देखो, ये देखो यहाँ से थोड़ा सा, ओके ओके ओके, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपको LASSO टूल्स के बारे में और बताता हूँ थोड़ा सा, सॉरी LASSO टूल नहीं, मैग्नेटिक टूल। मैग्नेटिक टूल कैसे काम करता है, तो मैग्नेटिक टूल ले लेते हैं। मैग्नेटिक टूल भी यही काम करता है आपका, पर यहाँ से हम ऐड वाला लेने जा रहे हैं, क्योंकि ये लेंगे तो ये दोबारा से स्टार्ट कर देगा शुरू से, तो हमें तो दोबारा नहीं करना, इसी में ऐड करना है। तो यहाँ से ये देखो ये क्या करता है, ये जो आपकी पिक्सल्स होती है ना उनको पकड़ता है, जो इसको बढ़िया साफ दिखेगी उस पिक्सल्स को पता, पकड़ता है। इसको क्या करना है, यहाँ से बस क्लिक करना है सिंगल दिस, और उसके बाद ये देखो, सॉरी ये देखो ये छोड़ दिया। अब देखो जैसे जैसे देखिए ये अपने आप चलता जाएगा, ये देखिए ये देखिए ये देखिए, उसको देखो यहाँ पिक्सल नहीं दिख रहे थे, ये ऊपर से नहीं दिख रहा था, ये देखो गाड़ी उसको ऐसे दिख रही है। तो कि इसको वो क्या कर रहा है, इसको अलग मान रहा है। जो आपका ये है ना गार्डन, क्योंकि इसमें गाड़ी की परछाई में गार्डन दिख रहा है, गाड़ी में जो सॉरी गाड़ी में गार्डन दिख रहा है आपका, तो उस वजह से ये क्या कर रहा है, नीचे की ब्लू ब्लू परत को उठा रहा है। तो क्या करेंगे, बैक स्पेस कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है, और यहाँ से जैसे मान लो, तो आप बटन दबा के भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, ये अपने आप भी लेता है पर आप बटन दबा के भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो मैंने यहाँ कर दिया, इसको बैक स्पेस दबा लेते हैं, ओके ठीक है, यहाँ किया, छोटा छोटा कर लेते हैं, ये लो थोड़ा सा दिस दिस, ये लो, ये देखो, ठीक है, ये ये देखो, अब ये देखो इसने ये देखो नीचे लेना शुरू कर दिया ना, क्योंकि ये ऊपर नहीं ले रहा आपकी परछाई के कारण। अब इसमें ये देखो, अब मुझे इधर जाना था, ये लो वापस से बैक स्पेस दबा लेते हैं और इसको सही कर लेते हैं। ये ऑटोमेटेड जाता है, आपको नहीं करना इसमें, ये उनके लिए है जो प्रोफेशनल नहीं है या मतलब, पर इसमें थोड़ा सा दिक्कत होती है, मज़ा नहीं आता उतना जो पॉलीगोनल में आता है वो मज़ा इसमें नहीं है। ये देखो थोड़ा थोड़ा, और ये अंदर से हम ले आते हैं इसको, ठीक है। यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, इस पर डबल क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो अब देखिए इसने हमारा सेलेक्ट कर लिया है, पर हमसे देखो गलती क्या हुई, ये देखो ये गलती रह गई। अब इसको या तो हम ऐड कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। देखो क्लियरिटी तो क्लियरिटी होती है, मेरे को आपको ये बताना था लास्ट में मैग्नेटिक होता क्या है, तो मैंने आपको बताया है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं, तो प्लस करके कंट्रोल प्लस करके गाड़ी को बड़ा करते हैं, स्पेस के साथ ही इधर ले आते हैं और इसको थोड़ा सा यहाँ से माइनस कर देते हैं, ठीक है, ओके। तो क्या करते हैं, सब्सट्रैक्ट कर लेते हैं। यहाँ से मैं वापस से पॉलीगोनल ले लेता हूँ, दिस, यहाँ से इतना, फिर दिस और दिस, ये लो, ठीक है। और ऐसे ही इसको ले लेते हैं यहाँ से दिस, और यहाँ तक तो मैच ही है, और इस पे दिस, ठीक है, ये हो गया। अब देख सकते हो आप, ये लो आपकी गाड़ी पूरी तरीके से सेलेक्ट हो चुकी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से मूव टूल पे जाएंगे, यहाँ से इसको उठाएंगे और यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। ये तो हो गया आपका मूव टूल से क्या, ठीक है। दूसरा कैसे ला सकते हैं हम, यहाँ से क्या करेंगे, इमेज में जाएंगे, सॉरी एडिट में जाएंगे, कॉपी करेंगे, या तो कंट्रोल सी कर सकते हो या कॉपी कर सकते हो, और यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर सकते हो, वही एडिट में जाके और पेस्ट, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा नीचे ले आते हैं, ओके, और कंट्रोल टी करके इसको छोटा कर देते हैं। अब ये मेरे पास तो क्या हो रहा है कि <clears throat> मेरे पास सही दिखा रही है, ठीक है। अब मैं एक चीज़ और बताता हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं और कर लेते हैं, ओके, यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है, ओके। अब आप जैसे छोटा कर रहे हो इसको, है ना, तो ये प्रोपोर्शनेटली नहीं हो रहा होगा, क्योंकि आपके पास यदि 2018 से पहले का वर्जन है तो नहीं होगा, तो उसको लिए आपको शिफ्ट के साथ करना पड़ेगा, छोटा या बड़ा, है ना, प्रोपोर्शनेटली करना चाहते हो। और जो 2019 या 19 के बाद का वर्जन यूज कर रहे हैं वो सीधा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई हमारी गाड़ी। पर अभी भी एक चीज़ दिखाऊं मैं आपको, ये देखिए, ठीक है, ओके, इसको बड़ा करते हैं, ओके, ये हमारी गाड़ी यहाँ पे आ गई है, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, मेरे को इसकी परछाई चाहिए, क्योंकि इतनी धूप है तो नीचे परछाई भी होनी चाहिए, ठीक है। एक तो परछाई चाहिए, एक सेकेंड, लेयर यहाँ से लेयर ले लेते हैं, लेयर, है ना, एक तो परछाई होनी चाहिए, दूसरा इसका फेदर होना चाहिए थोड़ा सा, देखोगे जैसे, देखो मैं दिखाता हूँ, ओके, ये देखिए ऊपर जो फेदर है ना, फेदर होना चाहिए, थोड़ा फेदर होना चाहिए। तो क्या करते हैं, थोड़ा फेदर करके ले आते हैं गाड़ी को। तो क्या करते हैं, या तो इसको कंट्रोल जेड कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ से काट लिया, इस पे आते हैं और यहाँ से इस पे क्लिक करते हैं, सॉरी इस पे क्लिक कर लो, चाहे किसी पे भी क्लिक कर लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। इस पे क्लिक किया और फेदर, फेदर यहाँ से आप फेदर चूज कर सकते हो। यहाँ से नहीं करना चाहते तो सेलेक्ट में आके, है ना, सॉरी सेलेक्ट में आके मॉडिफाई में आके फेदर कर सकते हो, ठीक है, ओके। जैसे फेदर करते हैं तो फेदर मान लो, जैसे मान लो आ, फेदर देखो मैक्सिमम कितना होता है, दो होता है, दो से ज़्यादा करोगे तो बहुत ज़्यादा ब्लर दिखने लग जाएगी आपकी गाड़ी, ठीक है। तो मैं लगभग एक ले लेते हैं, एक भी देख लेते हैं ज़्यादा है कि नहीं, ठीक है। मैंने ब्लर कर दिया इसको, ठीक है, ओके, फेदर कर दिया, फिर यहाँ से उठा के यहाँ रख देते हैं, यस, है ना। अब ठीक है, आपका देखोगे तो एकदम परफेक्ट आ रही है, है ना। और जैसे ही मैं दो करके लेके आता, कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड, ठीक है। अब यहाँ पे आप कंट्रोल जेड करोगे तो शायद आपका काम करे या नहीं करे, तो आप क्या कर सकते हो, एडिट के अंदर अंडू वेदर फेदर कर सकते हो, ठीक है। आपका काम करे भी नहीं करे मैं नहीं कह सकता, तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। ये तो काम करेगा। अब आपको वापस से फेदर ले लेना, सेलेक्ट से ले ले सक-, सकते हो, या जो मैंने बताया था यहाँ से फेदर कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो सेलेक्ट में गए और फेदर, फेदर आपने कर दिया दो, है ना। मैं दिखाता हूँ आपको, दो करते हैं, ठीक है। और यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लिया, दिस दिस दिस, ठीक है। वही कंट्रोल टी, पहले इसको धरती तक लगी हुई है हमारी गाड़ी, फिर इसको कंट्रोल टी कर देते हैं, छोटा छोटी कर लेते हैं भैया, है ना, और यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है। और छोटी कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि बहुत बड़ी दिख रही है, इतनी बड़ी गाड़ी होती नहीं है नॉर्मली। ये लो, ठीक है, ये लो, मैंने इसके आगे, गेट के आगे गाड़ी खड़ी कर दी, ठीक है, और इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि इसके नीचे दोस्तों जो इसकी परछाई आ जाए गाड़ी की, ठीक है, तो उसके लिए क्या करते हैं हम, <clears throat> तो क्या करेंगे, आपको यहाँ से एक लेयर लेनी है। लेयर लेने के लिए आपको क्या करना है, इस लेयर को पे, है ना, यहाँ से क्या करनी है, यहाँ पे एक लेयर ऑप्शन आता है, तो देख क्रिएट न्यू लेयर, ठीक है, तो इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये देखोगे एक लेयर आ गई। अब इस लेयर को हम इसके नीचे ले आएंगे, लेयर वन के नीचे, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस लेयर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ब्रश टूल ले लेंगे, ठीक है। फिर पता क्या होता है, ओके, हाँ, तो ब्रश टूल ले लेते हैं। ब्रश टूल लेके कलर आप कौन सा लोगे, ब्लैक लोगे, ठीक है। तो मैंने ब्लैक कलर ले लिया, ठीक है। आपके यहाँ नहीं आ रहा तो आप यहाँ से चूज कर सकते हो, ठीक है, ब्लैक कलर, ठीक है। अब यहाँ से देखो एक, अब देखो मेरी ब्रश की साइज बहुत छोटी है, तो क्या करना है, मैं वापस से कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। ब्रश की साइज बढ़ानी है तो यहाँ से इस पे आते हैं और यहाँ से ब्रश की साइज आप देखो, ये लो, ये दो, थोड़ा और कर लेते हैं, ओके, ठीक है, ये लो, ये देखो, जितना ज़्यादा आप करते जाओगे वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो मैं वापस से कंट्रोल जेड कर लेते हैं, ठीक है, कंट्रोल जेड कर लिया मैंने, ठीक है, ओके। इसको मैं वापस से सही कर लेता हूँ, मैं आपको दिखा रहा था वो, ठीक है। तो सॉरी, ब्रश टूल, ठीक है, यहाँ से ब्रश टूल ले लिया हमने और है ना, यहाँ से माय डियर क्या करते हैं आप, ब्रश भी आपकी मर्जी है, ब्रश चूज कर सकते हो, तो वो चीज़ें मैं अभी नहीं बताना चाहता कुछ भी ऐसा, ठीक है। हार्डनेस आपकी मर्जी है, जितना लो उतना ले सकते हो, ठीक है।
सो, अब हम क्या करते हैं, यहाँ से ब्रश टूल ले लेते हैं। हाँ, ब्रश टूल ले लिया मैंने, ठीक है। ब्रश टूल की साइज बढ़ा लेते हैं, आपको मैंने बढ़ा भी दी है, ठीक है, आपकी मर्जी है, जितना बढ़ाना चाहो बढ़ा सकते हो, ठीक है। ओके, तो आप क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है, ओके। अब मेरे को क्या करना है माय डियर, ये जो हमारी गाड़ी है इसके नीचे हमें चाहिए, ठीक है, ठीक है, तो हमें चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो जितनी बार आप प्रेस करोगे उतनी बार ब्रश काम होती जाएगी, एक दो तीन, बड़ा होता जाएगा, चार पाँच छः, जो भी आपकी मर्जी, ठीक है। उसके बाद आपको कंट्रोल टी दबाना है, टी दबा के आप इसको जितना बड़ा करना चाहो कर सकते हो, ठीक है, है ना। इसको थोड़ा सा शिफ्ट के साथ छोटा कर लेते हैं, ठीक है, और इसको थोड़ा सा इधर बढ़ा लेते हैं, ठीक है, और इसको यूं ऐसे छोड़ देते हैं, ठीक है, ओके, ठीक है, ओके, ये लीजिए, ओके, तो ये मैंने कर दिया, ठीक है। अब इसकी मान लो इसकी कॉपी करनी है आपको, हाँ ठीक है, थोड़ा सा और गहरा डार्क करना है तो कंट्रोल प्लस जे करके कॉपी कर सकते हो। एक लेयर की कॉपी करनी है, लेयर की कॉपी कैसे करते हैं, कंट्रोल प्लस जे, एक, ये देखो देखो कॉपी, दो, ये देखो बढ़ती जा रही है ना, तीन, ठीक है, इतनी काफ़ी है तब तो ठीक है, ओके, ठीक है, जितनी करनी है आपकी मर्जी है, ठीक है। तो फिर क्या करना है, और करना चाहो और कर सकते हो, कंट्रोल जे, ये लो थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया ना, कंट्रोल जेड करके वापस से कर दिया मैंने, ठीक है। अब क्या करना है, जितनी लेयर्स को आपको मर्ज करना है उनको सेलेक्ट कर लो, उन्हीं उन्हीं को सेलेक्ट करेंगे जो परछाई वाली थी, ठीक है, एक दो और तीन, और फिर कंट्रोल ई प्रेस कर देते हैं तो वो क्या हो जाती है, मर्ज हो जाती है, ठीक है। अब इसको या तो आप कंट्रोल टी करके थोड़ा छोटा या बड़ा जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं, या आ, ये लो, ठीक है, थोड़ा सा इसको अंदर दबा देते हैं, ठीक है, ठीक है, ओके, ये परछाई आपकी, ये लो, हाँ, तो ये आपकी परछाई हो गई, ठीक है। और इसको कंट्रोल माइनस कर लेते हैं वापस से, या कंट्रोल जीरो कर देते हैं इसकी एक्चुअल स्थिति में लाने के लिए। अब आप देख सकते हो आपकी गाड़ी परफेक्ट खड़ी है, कोई ये नहीं कह सकता कि आपने एडिट कैसे किया। यस दिस इज. और इन सभी को आप मर्ज करना चाहते हो तो तीनों पे कंट्रोल ई करिए, इसको भी कंट्रोल ई करिए, तो आपका पूरा मर्ज हो चुका है, ये फोटो आपकी मर्ज हो चुकी है।
सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, चीज़ें समझ आई होंगी। सो, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि कमेंट करके हमें आप बताओगे तभी हम चीज़ों को नया कुछ ला सकते हैं आपके लिए जो आप हमें सजेस्ट करते हो। So thank you my friends.